हेलो एवरीवन, Kaise Ho Aap सभी। मैं आपकी दोस्त और होम शेफ खुशबू कनौजिया तहे दिल से अपने चैनल GHAR Ka Zaika With Khushbu में आप लोगों का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके साथ बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। और आप मेरे आप मेरे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले हम मूली के भुजिया यानी मूली की सूखी सब्जी की रेसिपी बनाते हैं। तो इसके लिए हम दो पीस मूली लेंगे, उसके छिलके को उतार कर उसे पतला पतला स्लाइस में कट कर लेंगे, जैसा कि हमने किए हैं। सेम आप वैसा ही स्लाइस में कट कर लीजिएगा, ना ज़्यादा मोटा और ना ही ज़्यादा पतला। हम इसे अच्छी तरह से वॉश कर कर पानी में डुबो कर ही रखेंगे ताकि ये मूली सूखे ना। अब हम एक पैन लेंगे, गैस ऑन करेंगे और पैन को गर्म करेंगे। जब पैन गर्म हो जाए तो उसमें हम एक चम्मच Oil ऐड करेंगे। Oil जब गर्म हो जाए तो उसमें हम दो चार हरी मिर्च ऐड करेंगे। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो मिर्च आप कम या ज़्यादा कर सकते हो। फिर उसे फ्राई होने देंगे। जब मिर्च भी अच्छी तरह से फ्राई हो जाए तब हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। जीरा से जब भीनी भीनी खुशबू आने लगे तब हम उसमें मूली ऐड करेंगे। मूली को एक दो मिनट कुक करेंगे। फिर हम उसे किसी बर्तन से कवर कर कर एक दो मिनट और कुक करेंगे। एक दो मिनट कुक होने के बाद हम ऊपर से थोड़ा थोड़ा Oil ऐड करेंगे और कुक करेंगे।
जब मूली थोड़ा सा रेड जैसा फ्राई होने लगे तब हम उसमें नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। फिर हम उसमें काली मिर्च और जीरा ऐड करेंगे, उसे थोड़ा सा सौते करेंगे। हमारा Mulli ki Bhujiya यानी सूखी सब्जी रेडी है। अब हम उसे ढककर गैस को ऑफ कर देंगे। अब हम दूसरी रेसिपी बनाते हैं, वो भी बेस्ट चीज़ का। हम ज़्यादातर मुली के पत्ते को Waste समझकर उसे फेंक देते हैं। इसमें ढेर सारी आयरन प्रोटीन है जो कि हमारी आँखों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो हम आज उसी की रेसिपी बनाते हैं। इसके लिए हम एक प्लेट मुली के पत्ते लेंगे, उसे बारीक कट कर लेंगे और अच्छी तरह से वॉश कर कर उसके सारे पानी को बाहर निकाल देंगे किसी छन्नी से। अब हम एक तवा लेंगे, गैस ऑन करेंगे और तवा को गर्म होने देंगे। जब तवा गर्म हो जाए तब हम उसमें एक चम्मच Oil ऐड करेंगे। फिर हम उसमें सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे और उसका तड़का लगाएंगे। जब सूखी लाल मिर्च भी थोड़ा सा खुशबू देने लगे, मतलब सौंधा जैसा, तो हम उसमें मुली के पत्ते को ऐड करेंगे। लो को हाई रखेंगे और उसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और फिर हम उसे सौते करेंगे। उसे हम जब तक फ्राई करेंगे जब तक कि उसका सारा पानी सूख ना जाए। हमने जिन जिन इंग्रेडिएंट्स का यूज़ किया है वो सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर देंगे। लो अब हम स्लो करेंगे और उसे हम एक दो मिनट और कुक करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर है ना, जिसे हम Waste समझकर फेंक देते हैं, क्योंकि Ghar Ka Zaika With Khushbu में जो दिखता है वही पकता है। अब हम पानी के छींटे मारेंगे और एक दो मिनट कुक करेंगे और फिर उसे हम ढक देंगे और गैस को ऑफ कर देंगे।
अब हम इसकी प्लेटिंग करते हैं। दोस्तों, आप खाना जितना भी अच्छा क्यों ना पका लो, जब तक वो देखने में सुंदर नहीं लगेगा तब तक उसे कोई भी नहीं खाएगा। इसके लिए हम एक प्लेट लेंगे, उस पर प्लेन रोटी रखेंगे और हम मूली मूली के भुजिया ऐड करेंगे और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ बटर, जिसे देखकर लोग भागे भागे चले आएंगे। इसे आप अपने बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। ये क्विकली और फास्ट बनने वाली रेसिपी है। आई होप आपको मेरी रेसिपी की वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी है कनौजिया खुशबू वन डबल टू। तो फिर मिलते हैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग जायकों के साथ। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, thank you for watching, take care and नमस्कार।